स्वागत है आप सभी का, मेरा नाम है मयंक पांडे, आप देख रहे हो S D A V YouTube channel. इससे पहले भी हम लोगों ने एक वीडियो अपलोड किया है जहां पर हम लोगों ने आपको बताया कि class 8 का Registration form आप किस तरीके से डाउनलोड करके उसे फिल कर सकते हो बिना कोई गलती किए। अब देखिए, वो एक बच्चे का प्रोसेस था जब एक बच्चा उस Registration form को भरेगा और अपने स्कूल में सबमिट करेगा। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि उस Registration form को जैक के official website में कैसे अपलोड किया जाता है, ठीक है। और ये जो प्रोसेस है ये बेसिकली स्कूल करते हैं। हम लोग देखते हैं कि किस तरीके से ये प्रोसेस होता है और जो भी स्कूल वाले हैं वो सीख जाएंगे कि कैसे इसे किया जाता है बिना कोई गलती किए, ठीक है। सो ये जो आप पेज देख रहे हो ये झारखंड एकेडमिक काउंसिल का official website है और इस वेबसाइट का जो ये लिंक है ये मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप सिंपली गूगल में जाके जैक या फिर झारखंड एकेडमिक काउंसिल लिखोगे तो नीचे सर्च रिजल्ट में इनका official website आ जाएगा। अब देखिए, इनके official website में यहाँ पर एक कॉलम बना हुआ है ब्लू कलर में, जहाँ पर लिखा हुआ है रीसेंट अनाउंसमेंट। मतलब जो भी रिसेंट में नए में जो भी आएंगे, कुछ नोटिस हो गया, कुछ भी, वो आपको यहाँ पर विजिबल हो रहे होंगे। तो हमें अपना ढूंढना है class 8 एग्ज़ाम के एप्लीकेशन फॉर्म का। सो दूसरे नंबर पे ही ऑप्शन है और बहुत ही खेद के साथ कहना पड़ रहा है कि जैक वाले को क्लास की स्पेलिंग नहीं आती। क्लास की स्पेलिंग आप देखिए क्या लिखा हुआ है। खैर कोई बात नहीं, इस वीडियो को देखने के बाद वो सही कर लेंगे, ठीक है। हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम लोग को बस इसमें क्लिक करना है इस class 8 एग्ज़ाम 2022 के एप्लीकेशन फॉर्म पर और एक नया पेज खुलेगा। और देखिए वही पेज है जहां से आप अपने Registration form को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक नहीं किया है, आप सिंपली इसमें क्लिक करिएगा तो ये डाउनलोड के लिए खुल जाएगा। आप इसमें स्टार्ट डाउनलोड करिएगा, ये डाउनलोड हो जाएगा। खैर ये तो हम लोगों ने पिछले वीडियो में आपको बता दिया था। आज के इस वीडियो में हम लोग देख रहे हैं कि अपलोड कैसे करते हैं। सो साइड में देखिए एक और ऑप्शन बना हुआ है जहां पर है for DEO, for principal. So school वाले अपलोड कर रहे हैं तो फॉर प्रिंसिपल में हम लोग जाएंगे और, और click here to login में क्लिक करेंगे। अब देखिए मैंने पहले ही लॉगिन करके रखा है तो मेरा जो लॉगिन करने होने के बाद जो पेज है वो खुल जाएगा। अगर आपका नहीं खुल रहा तो आप अपना लॉगिन का जो आपका नंबर है वो डालिए और साथ ही साथ पासवर्ड भी डाल दीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, आपको ऐड स्टूडेंट्स में जाना है, ठीक है। इस सेक्शन में आप जैसे ही आएंगे तो आपके सामने ये फॉर्म खुल जाएगा और इस फॉर्म में आपको वो सारी की सारी चीज़ें भरनी है जो एक बच्चे ने अपने Registration form में फिल करके दिया था। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, नेम ऑफ द स्टूडेंट में आपको क्या करना है, सिंपली एक बच्चे का नाम लिख देना है। जैसे मैं लिख दे रहा हूँ राजू वर्मा।
राजू वर्मा। और उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर मेंशन करना है। आप सिंपली इसमें क्लिक करिए, ये पूछेगा कितने साल में है, तो आप सिंपली कुछ भी यहाँ पर ले लीजिए। मैं 2005 ले ले रहा हूँ, अगस्त ले ले रहा हूँ, 15 ले ले रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर डेट फिल कर दिया। अब आप जेंडर फिल करिए, मेल है मेल, फीमेल है तो फीमेल। दिव्यांग यानी फिजिकली चैलेंज वाला सेक्शन में आप सिंपली जाइए, अगर नन है कोई दिक्कत नहीं है तो नन, या फिर अगर जो भी होगा तो उस बेसिस पर आप इसे फिल करिएगा। कास्ट में देखिए जनरल है, S C, S T, B C one, B C two, जो भी आपका है वो आप यहाँ पर फिल कर दीजिए। रिलीजन हिंदुइज्म पहले से ही टिक है, नेशनलिटी इंडियन पहले से ही टिक है। बाई चांस अगर, अगर अंतर होगा तो आप वहाँ पर उसको देख लीजिएगा। उसके बाद स्टूडेंट का आधार नंबर बिल्कुल सही सही आपको मेंशन करना है, 12 डिजिट का होता है, मैं कुछ भी 12 डिजिट का ले ले रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद है एरिया, तो पूछ रहा है रूरल यानी कि गांव वाला एरिया जहां पर बच्चा रहता है या अर्बन, तो बच्चे के एड्रेस के अनुसार आपको उसे फिल करना है। अर्बन है तो अर्बन, रूरल है तो रूरल। उसके बाद ऑप्शन आता है मदर्स नेम का, तो मदर्स नेम में बच्चे की माता का नाम लिखना है, फादर्स नेम में उस बच्चे के पिता का नाम लिखना है। फिर है परमानेंट एड्रेस, तो जो भी उस बच्चे का एड्रेस है वो आपको यहाँ पर सिंपली मेंशन कर देना है। उसके बाद एक कॉलम है स्टेट्स का, सो हमारा झारखंड है तो हम लोग झारखंड में सिंपली जाएंगे और सिंपली उसमें टिक कर लेंगे, यहाँ पर है झारखंड। उसके बाद है डिस्ट्रिक्ट का, तो आप इसमें डिस्ट्रिक्ट ले सकते हो, चूज़ कर सकते हो। हमारा है ईस्ट सिंहभूम, ईस्ट सिंहभूम में हम लोग आ गए हैं। विलेज और टाउन आपको लिखना है, तो कौन सा शहर है कौन सा गांव है वो लिख देना है। तो हमारा जो स्कूल है एसडी आदर्श विद्यालय, ये है जमशेदपुर में, और बच्चा अगर जमशेदपुर का स्कूल है तो जमशेदपुर से ही होगा, हम लोग लिख दे रहे हैं। ब्लॉक हम लोग लिखेंगे बच्चे को जो भी हम लोग को दिए होंगे उस डिटेल के अनुसार, पिन कोड उस एरिया का जहाँ बच्चे रहते हैं। फिर कॉन्टैक्ट नंबर है, मोबाइल नंबर उस बच्चे का हम लोगों को डाल देना है, ईमेल आईडी डाल देना है, क्लास का जो रोल नंबर है वो हम लोगों को यहाँ पर अपलोड करना है। उसके बाद हम लोग उसके सेक्शन को अपलोड करेंगे, और अगर कोई एडिशनल सब्जेक्ट है, बाई चांस अगर संस्कृत है तो संस्कृत, या कोई और है तो आप वहाँ पर से इस ऑप्शन में से आप उसे ले सकते हो। अब यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर देखिए दो चीज़ें हैं, ठीक है, ये हम लोगों को समझना पड़ेगा। पहला ऑप्शन हम लोगों को दिख रहा अपलोड फोटो का और दूसरा दिख रहा अपलोड सिग्नेचर का। सो अब यहाँ पर क्या करना है, बच्चा जो भी आपको फ़ोटो दे रहा होगा या फिर स्कूल वाले अलग से मांग लेते हैं, तो वो फ़ोटो को क्या करना, उस फ़ोटो को यहाँ पर लाकर अपलोड करना। सिंपली इस बटन पर अगर आप क्लिक करोगे, मैं क्लिक कर रहा हूँ, तो ये फाइल जहाँ पर भी आपने उस बच्चे का सेव रखा है वो वहाँ पर आप वहाँ पर जाइए, फ़ोटो को चूज़ करिए, सिंपली अपलोड कर दीजिए। वैसे ही अपलोड सिग्नेचर को भी करना है।
बस ध्यान ये देना है कि आपके फ़ोटो का या सिग्नेचर का जो मैक्स फाइल साइज़ है, यानी कि जो साइज़ है फाइल का, वो 50 के बी पार ना करे, 50 K B is a limit. So मैं बोलूँगा कि आप 40 के अंदर में ही रखिए ताकि कोई दिक्कत ना हो, ठीक है, आराम से अपलोड हो जाए। और सिंपली अगर जैसी आप एक बार क्रॉस चेक कर लीजिए, क्योंकि को हो सकता है कोई गलती हो गया हो, अगर गलती नहीं है, ठीक है, सब सही है तो सबमिट कर दीजिए, अगर गलती है तो उसको रेक्टिफाई करिए, करेक्ट करिए, फिर इस सबमिट बटन पर क्लिक करिए तो आपका सारा जो है एक बच्चे का सबमिट हो जाएगा। इसी के दौरान, इसी के मतलब बाद आपको दूसरे तीसरे ऐसे करके आपके क्लास में जितने भी बच्चे हैं class, class 8 के, उसका आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। सो उम्मीद है इस वीडियो से आपको समझ में आया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैक से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं वो हम लोग अपने चैनल पर बताते हैं। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर ही दीजिए और उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि तभी नोटिफिकेशन आएगा और तभी आप लोग आएंगे, तभी देख पाएंगे। और बस, और क्या, बस थैंक्स फॉर वॉचिंग।